जी हाँ दोस्तों, इस विडियो में हम बात करेंगे कि इस रोबोट का सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में है कि रोबोट कैसे काम करता है। इस विडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे, विडियो को लास्ट तक देखिएगा। How does a robot work, robot का मतलब क्या होता है ये पिछले विडियो में हम बात कर चुके हैं। अगर आप मेरे पिछले विडियो को अभी तक नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहाँ से आप क्लिक करके पिछले विडियो को देख सकते हैं, आपको समझ में आ जाएगा कि रोबोट क्या है। रोबोट में हर तरह के काम करने के लिए अलग-अलग मशीन लगाई जाती है। इसमें पांच मुख्य पार्ट्स होते हैं इसको काम करने के लिए। पहला स्ट्रक्चर ऑफ बॉडी, बॉडी का structure, sensor system, sensor system, missile system, power source, brain system. ये पांच मुख्य पार्ट्स हैं। ये होना रोबोट में बहुत ही ज़रूरी है। किसी भी रोबोट में हरकत करने वाले फिजिकल स्ट्रक्चर होते हैं, फिजिकल स्ट्रक्चर होते हैं, उसका बनावट होते हैं हरकत करने के लिए। वो किन किन डायरेक्शन में हरकत करेगा उसी के अकॉर्डिंग उसको बॉडी तैयार फ्रेम किया जाता है, जिसमें कि एक तरह का motor, motor sensor system, power देने के लिए पावर सोर्स, कंप्यूटर ब्रेन होता है जो कि पूरे बॉडी को नियंत्रित करता है। रोबोट पिस्टन का प्रयोग करते हैं जो कि उन्हें अलग-अलग दिशाओं में चलने में मदद करते हैं। इसके ब्रेन में प्रोग्राम बनाकर डाला हुआ होता है, उसी के अनुसार रोबोट ब्रेन बॉडी को संचालित करता है। ये लिखे हुए प्रोग्राम के आधार पर ही काम करता है और चलता भी है। दूसरी काम करने के लिए प्रोग्राम को फिर से लिखकर बदला जाता है, यानी कि अगर दूसरा काम करना है तो प्रोग्रामिंग पहले वाले को अलग करके दूसरा प्रोग्रामिंग किया जाता है, पहले वाले को रीसेट करके दूसरे प्रोग्रामिंग डाला जाता है दूसरा काम करने के लिए। रोबोट्स में सेंसर, रोबोट सभी रोबोट में सेंसर नहीं होता है। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि सभी रोबोट में सेंसर हो। किसी रोबोट में तो सुनने और सूंघने के लिए भी सेंसर लगा हुआ होता है। रोबोट कितने तरह के होते हैं, टाइप्स ऑफ रोबोट आप देखिए कितने प्रकार के रोबोट्स होते हैं। अभी तक आप समझ गए होंगे कि रोबोट क्या है, और अब जानने की रोबोट आप जानेंगे कि रोबोट कितने प्रकार के होते हैं। वैसे तो ये बहुत तरह के होते हैं, लेकिन उनको काम के आधार पर और उनकी तकनीक के आधार पर अलग-अलग भागों में बांटा जाता है।
सबसे पहले मैकेनिज्म यानी यांत्रिक के आधार पर प्रयोग होने वाले रोबोट के बारे में जानते हैं। Stationary, leased, wheeled, swimming, flying, swarm, mobile, spherical, stationary robots. इस तरह के रोबोट्स एक ही जगह फिक्स होते हैं, ये इधर उधर नहीं करते, मूव नहीं करते हैं, ये अपना सारा काम एक ही जगह पर करते हैं। इनकी पोजीशन और मूवमेंट की दिशा फिक्स ही होती है और बस उसी स्थिति में उन्हें काम करने के लिए बनाया जाता है कि जिसे वेल्डिंग और ड्रिलिंग या फिर और ग्रिपिंग के काम करने वाले रोबोट्स स्टेशनरी रोबोट्स होते हैं। इसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, वो part-3 में बात करेंगे, इसके डिटेल से बात करेंगे जानने के लिए। तो सेकंड पार्ट में हम यहीं तक बात करते हैं। यहाँ तक की वीडियो वॉच करने के लिए आपको बहुत बहुत थैंक यू। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक और शेयर सब्सक्राइब तो बनता है, क्योंकि शेयर करना दूसरों दोस्तों को भी जानकारी देना ज़रूरी है।